हेलो मेरे प्लस्टू के बच्चो कैसे हो आप लोग ठीक हो सभी लोग हाँ मैं भी ठीक हूँ बहुत चाहूँ तो बेटा आज हम जो करेंगे बायलोजी का मैं यहाँ पर बायलोजी लिखना बूल गया तांगे बच्चों को पता चल जाए कि हम बायलोजी पढ़ रहे हैं बा अब देखो जो मोनो हाइबरेड क्रोस मैंने पहले वाली वीडियो में करवाया अब मैं डाय हाइबरेड क्रोस करवाने वाला हूँ तो यह मेंडल की सबसे बड़ी यह काम्याबी का रास्ता रहा कि उन्होंने मोनो हाइबरेड और डाय हाइबरेड क्रोस करके जो आगे आन तो आप बिल्कुली ये बिल्कुली गलत है कि मैं अगर आपको बोल दूँ कि विदाउट मेंडल के लौ पड़े हुए क्योंकि जो नीब थी वो मेंडल सर नहीं रखी थी क्योंकि मेंडल अगर पहले उनको जब जिन्दा थे तब उनको वो रिकोगिनिशन नहीं मिली तो कि बाद जब सेंटर स्टो ने इनकी थियोरी के उपर गोर फरमाया तब इनका जो बरिदान था साइंस के लिए जेनेटिक्स के लिए वो बड़ा महत्तपुन साबित हुआ तो इसलिए इनको जेनेटिक्स का फादर बोला याता है ठीक है जी तो आपने याद रखना कि जेन इनको जेनेटिक्स का आज इस तरीके से डेवल्मेंट ना होता ठीक है वेटा तो आज हम करेंगे डाय हैब्रेट क्रोस इसमें मेंडल सर ने क्या बोला मेंडल जी बोल रहे हैं कि अब जो आप पी प्लांट का मोनो हाइब्रेट क्रोस कर चुके हो तो आपने अगर डाय जैसे अगर मैं बात करूँ पर्तिकुलर एक क्रेक्टर जैसी हाइट की उपर उन्होंने लेकर करवाया झालर की उपर लेकर कर बूर बू Till झी बोला जी sırĩले जी और एक ौनुने शीप ले ली तो दो दो धो करेक्टर एक साथ में रख चानलर क्रोस कर वो भोल रहे हैं कि एक female लो एक male लो मतलब एक female के character एक male के character ले लो जा फिर आप बोल सकते हो एक female इदर रख लो female इदर कोई बात नहीं है ठीक है कह रहे हैं कि आपने एक तो round seed लेने है round seed के साथ आप yellow color के जो आप seed रख लो yellow color रख लो और दूसरी बार बोल रहे हैं कि वो round seed ना लेकर के wrinkled seed ले लो और उनके साथ वो जो color रखोगे वो green color रख लो बस बाद यहां पे start हो गई अब उन्होंने अभी नहीं बताया कि कौन dominant है कौन recessive है क्योंकि जब cross होगा जब जिसका expression दिखेगा next one F1 generation में वो ही तो dominant कहलाएगा ना तो यह कौन सी हो गई यह हो गई आपके parents आपके नहीं पी plant के आपके नहीं हो गई आपके तो आपके है आपके पास ना तो यह नहीं होंगे ठीके जी तो उन्होंने क्या किया round और yellow को wrinkled और green को देखो दो-दो करेक्टर ले लिए तो यह die hybrid cruise मन गया ही color वाला और shape वाला color वाला और shape वाला तो कहते हैं cross करवा दो cross करवाने के बाद जो F1 generation आएगी वो क्या आएगी तो वो देखा गया एक R capital, एक small r एक y capital, एक small y तो इस तरीके से jeans निकल के आई मतलब अभी jeans का तो उनको पता नहीं लेकिन जब उनके पास F1 generation आई वो F1 मतलब filial 1 generation filial 1 मतलब जो off strings होते हैं off strings मतलब जो बच्चे होते हैं जो निकल के आए वो कैसे निकल के आए उनके जो seeds थे वो round थे seeds round निकल के आए color जो था वो क्या निकल के आए वो yellow निकल के आया totally 100% इसका मतलब ये हो गया कि totally जो F1 generation है वो 100% round और yellow के साथ आएगी अब F1 generation पे तो break लगेगा नहीं अब F1 generation तो ये midpoint होता नहीं जा मैं बोलू end point तो है नहीं क्योंकि अब तो ये character आगे कहां कहां तक अपना expression शो करते हैं कहां कहां तक ये जाएंगे तो यही तो उनने थाबत किया कि आगे जितनी भी पीडिया है तो जाएगा तो ये जो F1 generation थी इनका ये proof रहा कि जो generation में जो characters होते हैं वो बेशक 2-3 पीडियों में skip हो जाए ना दिखे उनका असर लेकिन आगली वली पीडियों में असर जरूर दिखेगा तो देखो F1 generation में असर नहीं दिखा ये green और wrinkled का लेकिन जब अब इस वली पीडियों को जो अब F1 generation आई जब इनको self self करवाया गया, self breed करवाया गया देखो ये बड़ी important चीज़े है self breed करवाना और cross breed करवाना यहाँ पर cross breed हुआ cross मतल दो अलग लग का male और female को लेकर के और जब फिर जो F1 generation है फिर उनको सभी कहा self breed करवाया गया self मतल खुद के साथ ही क्योंकि यही तो P satimum, मतल पाइसम satimum की खुबी थी के वो self भी कर सकता था और किसी के साथ मतल अपने जैसी variety को अगर मालो एक को male बना दिया एक को female बना दिया तो वो cross breed भी कर सकता था तो यही तो खुबी थी इसलिए तो उन्होंने P satimum को choose किया था Mendel Sir ने ठीक है जी तो जब उन्होंने self breed करवाया तो self breed करवा कि क्या देखा कि उनके पास जो phenotypic ratio निकल के यह अब phenotypic की बात कर रहूँ phenotypic जो ratio निकल के यह वो F2 में 9 ratio, 3 ratio, 3 ratio 1 निकल के यह 9 ratio, 3 ratio, 3 ratio, 1 निकल के यह तो यह बड़ा important था क्या था इसमें कि इसमें उन्होंने देखा कि कुछ जो ऐसे plants थे जो totally round और yellow color के थे ठीक है जी, round और yellow color के थे और कुछ ऐसे plants थे जो कि अब देखो अब यहाँ पर बात ऐसी आगी मैंने capital रिख रहा हूँ देखो बेटा मैं आपको बड़ी important चीब बताऊंगा कि देखो जब round और yellow तो आ गए एक side पे pure breed में आ गया उनका wrinkled और green जब आना चाहिए था round yellow जब wrinkled green लेकिन दो अलग अलग तरह की varieties आ गई क्या क्या कहते हैं कि round seed के साथ green color आ गया दूसरे में आ गया कि wrinkled seed के साथ yellow color आ गया ये बड़ा important था ये बड़ा important अब ये वाली die hybrid में अब ये निकल के आया कि बारी बारी जो characters थे वो अपना expression शो कर रहे थे फिर जब इन्नों का फिर इनका फिर इनका फिर इनका फिर इनका self breed करवाया गया लेकिन जब इनका देखो ये वाली जो 1% में आई 1% में आई है मतलब generation की बात हो रही है ये छूटी जन संखेनी है ये तो बड़ी देखो calculation में करकर के ये तो ratio निकलाई अब इनका आगे जो भी होगा मतलब मालो लाखों क्रोडों में अगर पैदा करोगे तो इसी तरीके से पैदा होंगे वो ठीक है तो ये था तो student यहाँ पे पता चला जहाँ पे इस चीज का पता चल रहा है कि अब जो F2 जनरेशन डाई हैब्रेड के अंदर वो round yellow तो है और wrinkled green भी है ठीक है लेकिन उसके साथ आप जो new combination बन रहा है वो new combination बन रहा है round और round के साथ green का और जो ए वाला combination है वो क्या है wrinkled के साथ क्या उनसा yellow का अब wrinkled की बाद करो तो जो gold नहीं होते वो irregular shape नहीं होते है उनको wrinkled बोलते है अब ये वाला निकल क्या है अब बात ही है ये जो हम ratio निकाल रहे है 100% ratio round yellow की निकल क्या आगई 9 ratio, 3 ratio, 1 ratio ये मैंने आपको जैसे last time menu पर बताया था कि ये physical ratio होती है ठीक है, phenotypic ratio होती है मतलब बाहर से देखने में कैसे लग रहे है ये बाहर से देखने में जैसे मालो round and yellow लग रहे है तो उनकी ratio 9 आगई जो बाहर से देखने में wrinkled and green लग रहे है उनकी ratio 1 आगई जो बाहर से देखने में round and green आगई उनकी ratio 3 आगई जो बाहर से देखने में wrinkled and yellow आगई उनकी ratio 3 आगई तो ये तो बाहर से देखने में आगे ना अब अगर मैं बात करूँ जिनोटीपिक रेशो भी निकाल के दखाओ जिनोटीपिक रेशो मतलब जीन्स की रेशो क्या है तो जीन्स देखो अब टोटल के टोल राउंड येलो जो हैं वो होमोजाइगस तो होंगे नी मतलब होमोजाइगस बोल दिया मतलब हेट्रोजाइगस डॉमिनेंट तो होंगे नी हेट्रोजाइगस डॉमिनेंट ये भी डॉमिनेंट है ये भी डॉमिनेंट है जो कैपिटल में लिखा है वो डॉमिनेंट जीन्स है तो जीन अब जो हेट्रोजाइगस डॉमिनन तो होएंगे निए अब कुछ तो और इन में कुछ खासियत तो होगी न कुछ डिफरेंस तो होगा तो वो कैसे निकलने वो देखते हैं वो आगे हम ये पेज टरन कर लो फिर हम देखते हैं कैसे बनाते हैं तो students यहां से देखना आप लोग तो मेरी battery low हो चुकी है तो flash किसी भी समय पे बंद हो सकती है तो tension नहीं लिए ना ठीक है तो जो मेरे पास F1 generation आई थी वो क्या आई मेरे F1 generation capital R, small R, capital Y, small हो है मतलब क्या कि 100% मेरे पास round yellow निकल किया है ठीक है अब जो expression शोग हो रहा है वो dominant है उन्हीं का तो शोग होगा बाहर से देखने में round और yellow तो यही दिखेंगे लेकिन genetically हमें जो genotype है वो तो हमें अभी पता है नहीं जब study करेंगे तो हमारे पास यह genotype आईगी genotype में क्या है कि heterogigus है है heterogigus में क्या है कि heterogigus में dominant भी है और recessive genes भी मिलेंगी आपको ठीक है तो अगर मैं इन्हीं का self breed करवाद हूँ genotype ratio क्या रहेगी दूसरा आपने यह देखना होगा कि आपकी phenotype ratio क्या रहेगी ठीक है जी जो हम देखते है कैसे लेखो यह F2 जो जब generation बनाओगे क्योंकि जो आपके बस 9 ratio 3 ratio 3 ratio 3 ratio बनाया उसका हम देखेंगे वो कैसे बनाओगे आप एक डबबा लगाओगे इस डबबे को आप 4 भागों में बाट लो ठीक है एक बाग दूसरा और यह फिर तीसरा और यह फिर चोथा आपका last बला हो गया ठीक है जी इस तरीके से ही आप चोथा चार हिसों में बाट लिया अब चार हिसों में से ही आपने इधर बाट लेना है एक आपका दो आपका यह तीन और आपका यह चार चार हिसों में यह बंट गया ठीक है और यह जो बचा हुए इनको आप साथ में मिला दो अब यहाँ पे आपने जो आपके jeans हैं जो आ पहले तो आप दोनों dominant ले लो ठीक है दोनों जो आप देखो आप डाई हैब्रिड कोर्स कर रहे हो तो डाई हैब्रिड में तो आप डाई डाई दो आपने characters लेने हैं एक बार आप दोनों dominant रख लो दूसरी बार में आप एक recessive रख लो दूसरा dominant रख लो तीसरी बार में आप एक dominant रख लो, दूसरा आप recessive रख लो, तीसरी बार में आप दोनों ही recessive रख लो, ठीक है, और इधर भी same आपने जो आपने उपर रखा वही आपका आएगा, ठीक है, तो यहाँ पे आपका y capital आगया, तो यहाँ पे आपका r capital, यहाँ पे small आगया, यहाँ पे आपका दोनों के दोनों small आगया, तो अब cross कराओ, cross करवाने से, देखो self reading हो रही है, तो self reading से क्या आएगा, तो जब इनका आप multiply कराओगे, r के साथ r का multiply, तो r, r, तो y का y के साथ y, y, ठीक है जी, dominant आप सबसे पहले लिखोगे, dominant के सबसे पहले का मतलब हो, जैसे अभी देखना, अब इसी को एक को पकड़ लो, पहले एक को complete करेंगे, इसी को पकड़ा, इसके साथ क्या, अब इसी को पकड़ो, अब इसके साथ करो, कैसे आप देखो, dominant आ गया, अब यहाँ पे recessive है, तो recessive बाद में लिख दिया, अब यहाँ पे dominant, यहाँ पे dominant, ठीक है, अब आप थर्ड के साथ करो, उसी तरीके से, capital R, capital R, capital Y, small y, यह हो गया, अब आप fourth के साथ करो, capital R, small r, capital Y, small y, यह हो गया, अब आप second वाला करो, यह वाला अप ठालो, अब इसके साथ करो small r, small r, capital Y, capital Y, capital R, अब इसको third के साथ करेंगे, ठीक है, तो करते रहो आप, इसी तरीकी से, अब उसी को हम fourth के साथ करेंगे, small r, small r, capital Y, small y, यह हो गया, अब इस चीज को हम इस चीज के साथ करेंगे, यह characters को, मैं चीज बूल रहा हूँ, यह चीज नहीं है, यह characters है, तो capital R, small r, उसको अब, यह round लगायाता हूँ, इसको अब हम इसके साथ कर रहे है, capital Y, small y, अब वो third के साथ, इसके साथ करेंगे, capital R, capital R, small y, small y, I think आपको पता चल रहा होगा, उसी को अब हम last वड़े के साथ, गर्मी बहुत ज़्यादा है, बीना पंखे के पढ़ाना पड़ता है, यह वड़े को आप करेंगे हम, capital R, small r, capital Y, small y, ठीक है जी? अब second के साथ करेंगे, small r, small r, capital Y, small y, अब third वड़े के साथ, capital R, small r, small y, small y, अब last को last के साथ, small r, small r, small y, small y, अब यह निकल का है, आपके पास जी जीनोटीपिक expression बन रहा है, और इसी expression से आपको पता चलेगा के फिनोटीपिक क्या रहेगी, और जीनोटीपिक क्या रहेगी, ठीक है जी, कितने plant आपके round green है, कितने plant आपके round yellow है, कितने plant आपके wrinkled green है, और कितने plant आपके पास wrinkled yellow है ठीक है जी देखते हैं कैसे यह ऐसे देखो यह बला आपका dominant है यह भी dominant है तो यह round हो गया तो यह yellow हो गया तो आप इस चीज़े को क्या गरो round yellow हमारे पस निकल क्या गया इसको circle लगा तो circle लगाने से आपको पता चल जाएगा आपको कौन कौन सा आपका round yellow है जोखिए यहां पर dominant recessive का character show नहीं होता यहां पर dominant यह भी क्या हो गया round yellow हो गया clear होगी बात तो यहां पर भी दोनों dominant है तो round और y आपकी dominant है तो यह yellow हो गया तो यह भी round ते yellow तो कि जो recessive होता वो अपना character show नहीं करता ठीक है अब यह round हो गया यह capital Y है तो यह yellow हो गया round yellow हो गया तो यह भी आप अपना character जो है show करेंगे dominant तो ये भी round yellow हो गया आपको पती चल गया ये recessive है इसका character show नहीं हो गया ये वला करेगा अपना effect show करेगा अब ये देखो दोनों recessive हो गये तो इसका मतल़ ये wrinkled ही yellow हो गया ये नहीं हम करेंगे देखो ये round yellow है ये भी round yellow हो गया तो एक एक जीन इन में dominant है तो ये एक recessive है एक जीन dominant है तो देखो एक जीन दोनों जीन dominant है एक जीन इसमें dominant है तो आपको ये round round yellow हो गया तो ये भी dominant है round yellow हो गया ठीक है तो ये ये नहीं आएगा ये दोनों jeans मतलब ये green दखा रहा है कोई कि दुनों recessive है तो recessive वाला ही character शो होगा कोई कोई भी dominant नहीं है इसमें round वाली dominant है तो ये भी नहीं होगा तो ये देखो round वाली dominant होगी color वाली dominant होगी तो ये round yellow होगया तो और इसमें कोई नहीं है ठीक है जी तो आप गिनो आप count करो एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो नो हो गए आपके बस तो जो 9 है आपके पास वो क्या हो गए वो आपके पास हो गए round yellow हो गए ये तो बाहर दिखते हैं ये तो आपको phenotypic ratio लिख रहे हो ठीक हो जो बाहर से दिखेंगे जो जैसे बाहर से दिखेंगे वो आप लिख रहे हो ये तो phenotypic ratio लिख रहे हो ठीक है ये तो phenotypic ratio लिख रहे हो अब देखो, अब हम निकाल लेंगे ये वाला ये कौन सा है, ये green green के साथ कौन सा, सोरी, ये wrinkled wrinkled के साथ कौन सा, ये अब new nickel का है अब जब मैंडल ने देखा कि ये new character आ रहा है, जो के wrinkled है लेकिन color में yellow है ठीक है, तो ये new nickel का है तो इसको आप क्या करो rectangle के साथ mark करो ऐसे को तो देखो, ये आपका wrinkled है, लेकिन आपका yellow है, तो ये भी आपका आएगा ठीक है, ये यहां से देख लो आप, ये तो आपका round है और green है, round है, green है ये देखो, ये एक रही रहा ठीक है, और नहीं बचेगा तो ये मतलब आपके पास, जो तीन निकल का है वो कौन से निकल का है, आपके पास wrinkled और yellow, ये निकल का है ये फिनो टीपिक रिशों में एक और add हो गए, ठीक है, अब देखो ये वादा निकल लेंगे, ये अब round है और green है round और green को हम twrangle के साथ mark कर लेंगे, इसके साथ पता चल जाएगा कोण कोण से, ठीक है ये फिर हम पजल नहीं होते है, फिर कौन से आगई, ये आपके पास आगे तीन round and green निकल के आगई, अब ये दोनों देखो क्या है, ये दोनों जो है ये आपके पास दोनों recessive है, इसका मतल जो एक निकल के आया वो pure निकल के आया, प्योर कौन सा वो आया है, आपके पास wrinkled or green wrinkled or green, wrinkled or green totally pure निकल के आया, अब बात हो रही है कि pure कितने कितने है, ठीक है, अब देखो pure में कितने कितने है, अब जीनो टीपिक रेशो निकल लेंगे, ठीक है, round and yellow में से भी आपके जो जीनो टीपिक रेशो वो निकलेगी, अगर मैं यहाँ पर लगाऊं, round and yellow इनकी मैं अगर जीनो टीपिक रेशो लिखूँ क्योंकि 9 निकल कहे थे, 9 की अगर जीनो टीपिक रेशो निकूँ जीनो टीपिक रेशो, अब जीन्स की बात करेंगे तो देखते हैं, कौन से हैं, देखो एक दो आपका प्योर निकला, round and yellow वन लिख दो, क्योंकि और कोई प्योर नहीं आएगा ठीक है, अब देखो, वन आपका प्योर आगया कौन सा, र, र, कैपिटल वाई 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 रेशो में, रेशो में दूसरा आपके बास, एक, देखो यहाँ पर dominant है, एक recessive है दोनों dominant है, तो ऐसे निकालते हैं कोई है और कोई, देखो यह है एक, और यहाँ पर एक यह पड़ा है दो, ठीक है, जिसमें आपके पास एक recessive gene है तो आपके पास एक dominant gene है, round वली, तो आपके पास यह दो निकल के आए, कौन से दो निकल के आए, आपके पास capital smaller, capital Y, capital Y यह आपके पास दो निकल के आए, ठीक है अब और देखते हैं चलो, मानलो, हमने इसको भी निकाल लिया cut करेंगे, इसको भी निकाल दिया यह भी cut करेंगे, यह भी निकाल दिया ठीक कौन कौन से तो यह जिनोटिपिक निकल रही है ठीक है यह जिनोटिपिक निकालने का तरीका होता है तो बहुत इंपोर्टन चीज यह आपको पता होनी चाहिए तो यह आपका निकल गया ठीक है यह भी आपका निकल गया अब यह भी राउंड यहलो थे इसमें देखो ए एक dominant, एक recessive, एक dominant, एक recessive, एक dominant, एक recessive, यह पड़ा है, ठीक है, दो, ठीक है, दो हो गए, दो के बाद, एक dominant, एक recessive, तीन, एक dominant, एक recessive, चार, यह आपके पास चार हो गए, ठीक है, तो क्यों से चार हो गए, एक आपके पास dominant, एक recessive है, एक dominant, एक recessive है, तो यह आपके पास च आगे हैं हमारे पास अब अगर दूसरों की लिथे निकाल सकते जिनोटीपिक किस तीन वालों की निकलते हैं ठीक है जो कि जो तीन है रिंकल्ड एंड्यालो रिंखेलो को मैं Semano George लिखते हाँ तो यह तीन थे हैं Hilux Gen to साथ सेम हो रही है अब इसका मतलब दोनों रिसेसिव एक डोमिनेंट है ये कितनी है दो कौन कौन सी दोनों रिसेसिव एक डोमिनेंट है रिंकल डेल ये हमारे पास कितनी है दो ठीक है अब ये हो गई रिंकल डेल ये भी हम कट कर देंगे अब ये वड़ देखो रिंकल डेलो एक से पूरा सेट दूसरा सेट पूरा डॉमिनेंट है ठीक है है तो ये फिर वह ही है ने रिंकल डोड येलो तो इसका मतलब 2 रेशो 1 में ये आ गए देखो तीन हो गए पूरे तीन हो गए अब अगर हम दूसरे निकालें दूसरे में क्या है दूसरे कौन से है round and green वाले ये भी हमारे पास कितने तीन इनकी डिशो निकालते है अब कैसे देखो ये भी हो गया round ग्रीन है अब पूरा सेट डॉमिनेंट एक सेट पूरा रिसेसिव ठीक है चलो ये लिखते हैं पूरा सेट डॉमिनेंट एक सेट कुरा रिसेशिवी कितने एक आगया हमारे पास एक डोमिनेंट बाकी तीन जो करेक्टर ना वो रिसेशिव एक डोमिनेंट बाकी तीन रिसेशिवी यह दिखुद तू आ गई तो एक हमारे पास यह आ गया बहुत इंपोर्टेंट ची करवा रहा हूँ इतना टाइम जो लग रहा है आपको यह इसा ही है कि मैं आपको बगवास करवा हूँ तो आपकी जिनोटीपिक इसकी आगए तो पेपर में की वर पूछ लेते हैं जिनोटीपिक बता हो ठीक है जी मेरी बैटरी होगी लो इसका मतलब मेरा जो फ्लेश दहका वो खतम हो गई अब प्योर एक प्योर निकला था वो प्योर जो था वो रिंकल्ड ग्रीन का वो तो यह ही है वो तो यह ही है देखो ठीक है वो तो यह है, अब इसका मतली यह हो गया कि जब dihybrid cross हुआ तब यह पता चला कि जब Mendel ने यह सब cross किया तब यह पता चल रहा है कि इसमें प्योर सिर्फ दो ही निकल रही है मोनो हाइबिड की तरह एक पेऊर निकल रहा है एक पेऊर आपका बिल्कुली टोटली जो रिसेट से वला ये पेऊर निकल रहा है ठीक है एब वान बड़ बड़ा बाकी जितनी भी है सारे वो क्या कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा क्या होगा जेन्स कभी अपना एफेक्ट शो कर रही है कभी नहीं कर रही तो यही था डाइबिड क्रोज जिसमें जिनो टिपिक और फिनो टिपिक काफी ज़्यादा वेराइटी में काफी ज़्यादा मतलब बास्ट डिफरेंस लेकर किया हैं और यह जिन्होंने साबित किया कि जनरेशन तो जनरेशन यह जो करेक्टर्स हैं यह आगे पास होती रहते हैं ठीक है तो यह था डाइबिड क्रोज इसमें और कुछ भी नहीं है तो आप यह पढ़ सकते हो मोनो हाइबिड डाइबिड क्रोज को मैं बहुत ज़्यादा डीप तरीके से समझाने की कोशिश की है अगर और तो मेरे को लगता नहीं कुछ होगा इसमें तो नेक्स्ट टॉपिंग में मिलूँगा बेटा अभी इसी थन्मे के लिए बस इतना ही थैंक्यू सो मच